हरे कृष्णा नित्यानंत रयोदशी की आप सभी को हार देख शुपकामना है श्रिष्टी की रचना के समय आदी पुरुष भगवान श्री कृष्ण के सबसे प्रथम विस्तार अनंत शेश या बलराम जी श्री चैतन्य महाप्रभू की लीला में श्री नित्यानंद प्रभू बनकर प्रकट होते हैं जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण के साथ बलराम जी है, भगवान श्री राम के साथ लक्षमन जी है, उसी प्रकार श्री चैतन्य महाप्रभू जो स्वय भगवान श्री कृष्ण है, उनके साथ कल्युक के जीवों का उधार करने के लिए श्री नित्यानंद प्रभू प प्राप्ति के पश्चात कोई भी आत्मा इस जन्म मृत्यू जरा व्याधी के युक्त स्थूल शरीर में वापस कभी नहीं आती और ऐसे भगवाध्धाम की प्राप्ति करवाने तथा बद्ध एवं पती जीवों के उधार करने के लिए कल्यूग में अफ्तरन हुआ श्री च नित्यानंद प्रभू वे और कोई नहीं स्वयंबल राम जी हैं प्रेम से उन्हें निताई इस नाम से भी पुकारा जाता है बाल्यवस्था से ही नित्यानंद प्रभू अपने मित्रों के साथ भगवान की अनेक लीलाओं का खेल के रूप प्रस्तुत करते थे कभी-कभी वे श्री कृष्ण लीला से जुड़े प्रसंगों का नात्य रूपांतर करते तो कभी रामायन में लक्षमन जी की लिलाओं का प्रदर्शन करते थे महाप्रभु जी के प्रमुख पार्षद और संगी नित्यानंद प्रभू ने हरिनाम संकीरतन को अर्टिधिक प्रचारि के लिए नित्यानंद प्रभू हर व्यक्ति के घर घर जाकर उनसे नम्र निवेदन करते थे कि वे हरी नाम को अपने जीवन का अंग बनाकर अपना जीवन सफल करें इस तरह उन्होंने असंख्य जीवों में भगवान के नाम रूपी कृपा को बाठ दिया है वे हर जीव के गुरू स्वरूप है जो भगवान से हमारे संबंद को उजागर करने में हमारी सहायता करते हैं नित्यानंद प्रभू के आश्रे बिना हमें चैतन्य महाप्रभू की कृपा कभी नहीं मिल सकती वैशनव आचारियों ने स्पष्ट कहा है कि जो लोग नित्यानंद प्रभू की कृपा प्राप्त के बिना श्री चैतन्य महाप्रभू को समझने की कोशिश करेंगे वो कभी सफल नहीं होंगे भगवान चैतन्य महाप्रभू की चरण कमलों तक पहुचने के लिए आदी गिरू के रूप में नित्यानंद प्रभू से बहुत निष्टा पूर्वक प्र ब्यक्ति हैं परम क्रिपालू श्री नित्यानंद प्रभू के चरित्का वर्णन करते हुए शास्त्रों में एक बहुत सुनुदर श्लोक आता है प्रेम applying नित्यानंद क्रिपा अवतार उंट्तम अधम किछु न करे विचार अर्थात नित्यानंद प्रभु भगवान के प्रती प्रेम में ऐसे मगन है कि योग्यता अयोग्यता देखे बिना सभी में भगवान का यही शुद्ध प्रेम बाटते रहते हैं संसार के सबसे पती जीवों के उधार हेतू प्रकट हुए करूना के सागर श्री नित्यानंद प्रभु और हमारे जीवन में उनकी करूना का प्राकट ये होता है हमारे गुरु के रूप में इसलिए नित्यानंद रयोदशी के इस शुप दिवस पर आएए अपने गुरु और उनकी शिक्षाओं के प्रती और भी प्रती बद्ध हो जाएं और नित्यानंद प्रभु से क्रिपा की याचना करें जिससे श्री चैतन्य महाप्रभु के संकेतन आंदोलन में हम तन और मन से समर्पित होकर विश्व भर में हरी नाम की महीमा का प्रचार कर सकें धन्यवाद हरे कृष्णा ऐसे ही और भक्ती मय कारिक्रमों के लिए देखिये हरे कृष्णा टेलिविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डी टी एच ऑपरेटर से संपर करें तदा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें 766-839-839